मुझे तना प्यार दिये मैं एक घंटे के लिए ही मुंबई आया हूँ चुकि आयुध्या में हमारी ड्यूटी वहां लगी है हर मंदिर को हम नों को साफ करना है होना है यह श्रश्वी प्रधान मंद्री मोधी जी ने पुरे भारत से कहा है कि अपने यहां के मंदिर को साफ क करें आप उसको सफाइए करें आन दीपक जलाये कुणि पवित्र होता है राख्षास भागते हैं रावण भागेगा रावण की मृत्य होगी अपने जीवन के राक्षोस भागाना है तो राम के नाम का दीपक आप जरूर जलाए और राजनिती जो है जो है जो राम मंदिर जीख भी मारता है तो पता चल जाता है, तो हमको जो खबर आ रही है, कि उलोग रात में जो जो लोग नहीं जा रहा है, या नियोता जो अस्युकार कर दी है, वो उनको मिर्गी के दौरे पड़ रहे हैं, और वो बिलबिला के अपने पिस्तर से किर भी नहीं है, कुछ लोग सरदिवार में भी मार रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि प्रभुराम ने उनको 30-40 साल के लिए बनवास भेज दिया है, अब उनकी राजनीती का बनवास सारे विपक्षियों का, 30-40 साल तक है, मैं बार-बारी चीज रिपीट कर रहा हूं, जैसे प्रभुराम 14 साल के लिए गए थे, प्रभुराम ने इन सारे लोगों को, क्योंकि यश्यश्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने विकास को इतना विराट किया है, राजनीती का चहरा ही वगल दिया, अब कर्म से, इमानदारी से फ्रस्चाचर मुप्ती राजनीती होती है, सच्चाई जो काम दिख रह अभी भी कोई चिंता नहीं है, बाइस तारी को आ सकते हैं, मंदिर सब के लिए खुला है, लेकिन बाइस तारी को कुछ आठी हजार लोगा आएंगे, यूगि बहुत लोड हो जाएगा, बाइस के बाद आए, लेकिन जब भी आओगे, जिवित मोक्ष पाओगे, और जो य अरे नहीं है, पहले बात तो बता दूँ आप से लोग, इस मंदिर में एक रुपिया भी भारत सरकार का, बीजेपी सरकार का, राजी सरकार का, योगी सरकार का नहीं लगा है, पूरा पैसा एक एक पाई, इस मंदिर में जो हव्य मंदिर है, विराठ है, वो पूरे भारत के राम भक्तों ने, आस्था में विश्वास करने वालों ने, विश्व के राम भक्तों ने, सनातनी विचारधारा के लोगों ने दिया है, ये चंदे से बना है, ये पार्टी का एक उरुपिया नहीं है, ये गलत फैमी निकाल दें विपक्षी, ये गलत फैमी फैलाना बंद कर ये मंदिर राम भक्तों ने बनाया है, उनके चंदे से बनाया है, मेरा भी चंदा गया है, सबका चंदा गया है, तो ये आप जो देख रहे हैं, ये सारी धारनाओं को द्वस करें, बाइस को विश्व का सबसे बड़ा उत्सव हाथ जोड़कर निवेदेने, उस दिन आस्था अपने राम के नाम पे सब लोग घर जलाना, फूजा करना, रामायन सुनना, रामकाट सुनना, आसपास के मंदिर में जाना, पजन किर्टन करना, ये दृष्य कभी और उस दिन घरती च्वलित होगी, उर्जावान होगी, पेड़ पौधे चमकेंगे, आप देखे ना काम करने जा रहे है, और राम जी के आफमेन पे इतनी कुशी हो रहे हैं आदोको, और आप सब देख देखेलरे हैं कुशी मना रहे है, आपकी सुमच अभी इनसा के गया मैनना, आपकी म्योजिक कमपनी को बहुत शुक कामारा है, कि अन्य जी के साहँ एक आप मेरा जहाज है मुझी फिर जाना है राप जाना है राप प्र लेक्सर माल आप श़र कपसे वेट कर रहा आपका कि यहां तक फिल्मों आती है उनमें अलग करेक्टर सिखा जयाता राम जी का वाली में इसका नाम नहीं पाते सुन होगी अच्छा हनुमान देखें चल गए नहीं फिल्मे मेरी महादेव का गोरफ पुझ मारा जी ने देखा लॉंच किया तो वो फिल्म को बड़ा सरहाना मिल भोषपुरी फिल्म है जो पांच भाषा में पैन इंडिया आ रही है वो देखेगा आप लोगों नो इसको बहुत प्यार दिया देश उसको बड़ा प्यार दे रहा उस ट्रीलर को तो ऐसा आप वो समय आ गया है हम लोग कैसे पेश करते हैं अपने भगवानों को वो बहु सबसे पहले तो रभी जी आये और उन्हें जल्दी में था तो निकली गए और यह हमारे गाने के सिंगर है मादव राजपूत बहुत अच्छी आवाज दिये अच्छी आप यह प्रणा बनाया है मारे निचाल जी हमारे को प्रडूसर है और इतनी खुशी हो रहे हैं कि सब नहीं है बयान करने के लिए थांक यू सो मच अच्छी आप क्या कहना चाहेंगे रवी जी आप इतना बावयोगा आना लॉंस कता है था प्रोडूसर है बड़ी बाद है आज बहुत खुशी वरी हुझे और नहीं जी का भी अटक प्रियास राम है तो बना करके एड़ गया था उसके बाद का बाग्वार महाग जी नही अच्छी आपके सामने है रवी जी ने अपना पूरा सयोग दिया माजव जी ने भी इनदात करके इस प्रोड़क्त को पूरा है हमारी पूरी टीम काफी मैंद की हमने दो दिन में गाना बनाया था बहुत बाद चैलेंज था था हमारे पूरी टीम के लिए इसको जल्द से पूरा समय दिया पूरा युगदान दिया और उसका परिनाम आज आपनों के सामने है मैं उमीद करता हूं कि सब को यह गाना बहुत पसंद आएगा और मैं पूरी टीम को तहीं दिल से बनाया देता हूं शुक्रिया आदा करता हूं और विशे जरुप से महग जी का नीजि सब्सक्राइब करके हम लोगों ने इसको लॉंच किया है कि राम के नाम पे ठाथ इसलिए मैं सुचा अकीला से बढ़ी आए कि कार्मा लेके साथ चले और इतनी बड़ी महफिल और इतना बड़ा कार्मा बना आज मुझे दिल से प्रसंदता भी हो रही है कि हमने एक सबसे पहले मैं पूरे टीम को इतने भी हमारे इस गाने में पुरू है और सब को बहुत बहुत दिल से दन्यवाद करना चाहता है इवें सब्सक्राइब को प्रूसर डैक्टर एक्टर एंड एफरी एव्रीवन क्योंकि एक के मैनत से काम पूरा नहीं होता मैनत इंदाज मैनत करी है लेकिन यह क्रेडिट उसको भी यादा है जिसने इसने चाहे कर पिलाया हो अगर वो चाहे साइब से नहीं पिला शायद यह सूटिंग नहीं होगा तो मैं सबसक्रेडित देता हूं जिन्होंने इसमें वहत तन्मन्दन से मैनत किया है और रभी जी के लिए बहुत-बहुत उलिया तुकुर यह बहुत अच्छा काम किया और रैपिंग करें इसने अपनी आवाज में लिखा गया हैसे पार जिन्से बड़ी बात जो उलिखा गया है कि 24 गंटे गंदर लिरिक्स को बनाना है चार गंटे में लिरिक्स तयार किया गया और उसको तयार करके इतने बड़े प्रमाने पर बनाया है जिनका नाम मिनाक्षी जी है वो हमारे बीच अभी अभी अभलेज नहीं है और वो किसी कारण बस और बंबे लेकिन बहुत बढ़ि दिम्हेंदारी दिया गया था है और बक्षू भी निवाय है और इनके साथ आगे भी काम करना चाहेंगे बहुत ही अच्छा इनके साथ हमसे पतलब एक रिलेक्शन ऐसा वाला परिवार वाला फीलिंग हा रहा है तो थांक्यू मैक जी को और थांक्यू दिरेंदन सिना जी क मुझे दिमाग में नहीं है और मेरे मुमों पे नहीं है जो लोग भी देखेंगे इनको मैं उन सभी को जन्यवाद कर रहा हूं यहां जाएंगे भाव्या काने के पार में इतना बड़ा ओना दूअः तो हुआ जो है आग्या रिवित दुट्र बिल्बरलट प्रेश के लिए वन तक स्ट सक्ट प्रोड़ प्र प्रेशी का झwestग्से corazón् थर प्रेशित हैं लिए पॉर। इस थे सुझी प्रेशिए लिए दिए कियो व Partner एक बात और बताना चाहूंगा, महग जिससे मिलना भी एक इप्तपाकता है, वो स्री राम की मर्जी थी, कि हम अचानक मिले और ये, वो भी बहुत कम सनने, वो प्रोजेक्ट ऐसे ही चलता रहा, कि समय नहीं मिला हमें। कि अतुछा वे नहीं में तब में त프ना चाहूंगा, ग मतुराभ लिए अल्ड़का जेहा है, वो भी मतॉतिया, ओना चाहूं अचानक्ट